नमस्कार प्यारे बच्चो आज हम पढ़ेंगे कविता कौन सी कविता चलिए आपनों अंदाजा लगाईए यहां आस्मान में उड़ती है और फूलों पर बैठती है सही बताया आपने तितली हाँ तो इस कविता का नाम है सुन्दर तितली तो चलिए कविता को शुरू करते हैं बैठ फूल पर सुन्दर तितली हसकर मुझे से यो बोली हसकर मुझे से यो बोली फूल न तोडो मुझे न छेडो छेडो गे तो उड़ जाओंगी पास कभी न आओंगी हाँ बच्चों तो यहाँ पर तितली क्या कह रही है कह रही है कि मैं फूल पर बैठी हूँ देखो भाई फूल को मत तोडो और मुझे मत छेडो आपनों भी तितली को पकड़ के छेड़ते हो ना उनको पकड़ने की कोशिस करते हैं न बच्चों लेकिन नहीं उनको भी कर देना चाहिए खुश रहने का उन्हें भी हक है तो तितली कहती है अगर आप मुझे छेड़ोगे तो मैं उड़ जाओंगी और फिर आपके पास कभी नहीं आओंगी तो बच्चों आप लोग भी तितलीयों को मत छेड़ना वो लोग को भी फूल पे बैठने देना और फू लोगका है और आपके पास का पास का उन्हें आपके लोग अटश बाल नहीं आपके वड़ोगे पास का पस्यादी तो बाला प्रचा।